My name is Pundi Saru.
Ji.
My father's name is Jetwa Saru. My mother's name is Chandu Saru.
Ji.
My district name is Khunti. I am from Jharkhand, India.
ji. जी।
हम कभी नहीं सोचे थे कि हॉकी खेल पाएंगे, क्यों हम फुटबॉल खेलते थे पहले, तो हमको लगा हॉकी में थोड़ा बेहतर अच्छा होगा।
जी। जी।
तो दीदी बोली हमको तुम हॉकी खेल सकती हो, तो हम हॉकी खेले तो हमको बहुत अच्छा लगा हमको हॉकी खेल।
जी। अच्छा। कि अमेरिका गई, फ्लाइट तो पहली बार बैठी होंगी।
हाँ, फ्लाइट पर हम पहली बार बैठे थे, कभी नहीं देखे थे सामने से, पर उस उस रांची से हम लोग दिल्ली गए थे तो पहली बार बैठे थे, तो हम लोग पूरा अच्छा से लगा, मतलब हम लोग पता भी नहीं चल रहा था कि हम लोग एरोप्लेन में बैठे, ऐसा लग रहा था बस में बैठे हो, ऐसा लग रहा था।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा। आप माड़ भात भी खाती होंगी यहाँ पर, है ना?
जी।
हाँ, ऐसा मतलब हम मड़ुआ की रोटी खाती होंगी, लेकिन वहाँ तो एकदम अलग चाइनीज डिश, अलग अलग तरह का खाना मिलता होगा। हाँ, ये देख लीजिए, ज़्यादा भारी नहीं है एक्चुअली। अभी मैं रांची के खूंटी जिले के हेसल गांव में मौजूद हूं और गांव मत कहिए, खेतों के बीच में मौजूद हूं। जरा दिखा दीजिए खेत, इधर देखिए धान वान लगा हुआ है। और मैं इस गांव में इसलिए आया हूं क्योंकि आज से तीन सप्ताह पहले खूंटी, गुमला और सिमडेगा की पांच लड़कियां जो है jharkhand से हॉकी खेलने के लिए अमेरिका गई थी। ठीक है, तो इसमें आपको लगता होगा कि कौन सी बड़ी बात है। बड़ी बात इसलिए है क्योंकि ऐसे गांव से बिलोंग करती हैं, ऐसे एरिया से बिलोंग करती हैं जहां पर नक्सल प्रभावित एरिया है, और यहां से अमेरिका हॉकी खेलने जाना कितनी बड़ी बात है आप समझ सकते हैं। बहुत लोग इनका इंटरव्यू देखे भी होंगे, जानते भी होंगे, पहचानते भी होंगे। तो हेसल गांव में मुझे एक हॉकी की प्लेयर मिली है, ढूंढते ढूंढते बहुत मुश्किल से, तो इनसे बात करेंगे। इनका दिखाइए, कैमरा दिखाइए। ये ये है अ, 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 पहले सबसे पहले जोहार।
जोहार।
तो ये पुंडी शारू जी हैं, इन्होंने जो है अ, अ, खूंटी जिले के हेसल गांव से अमेरिका तक का सफ़र तय किया हॉकी खेलने में। ठीक है ना। आज लड़कियों को पढ़ाने के लिए सोचते हैं कि पढ़ाएं कि नहीं पढ़ाएं, लेकिन ये ऐसे गांव से बिलोंग करके जाके अमेरिका में हॉकी खेल के आ गई, वो भी तीन सप्ताह लगातार। तो पुंडी जी कैसी हैं आप?
हम ठीक हैं अभी।
ठीक हैं।
हाँ।
पहले पुंडी जी को देख लीजिए, हम लोग इस गांव में आए ना तो एक्चुअली ढूंढ रहे थे कि पुंडी जी मिलेंगे कि नहीं, घर पे नहीं है। तभी दो दिन पहले ही शायद अमेरिका से आई है ना?
हाँ।
दो दिन ना?
नहीं, हम लोग आ गए, एक सप्ताह हो गया।
एक सप्ताह।
हाँ।
तो अभी दो दिन पहले रांची में थी आप, है ना?
हाँ, रांची में थे जी।
तो ये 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 क्या है?
ये इसमें हम लोग खाद ले गए थे, खाद सब।
अच्छा अच्छा, खाद ले गई थी। तो ये खाद कहाँ, खेत उत में डालने के लिए?
जी। हाँ, खेत उत डालने के लिए गए थे।
अच्छा, खेत में। देखिए, जो जमीन से जुड़े हुए लोग होते हैं, जो माटी से जुड़े हुए लोग होते हैं, चाहे अमेरिका चल जाए चाहे लंदन चल जाए, लेकिन अपने माटी को, अपने घर परिवार को कभी नहीं भूलते हैं। क्या बोलती हैं?
हम कभी नहीं भूलेंगे अपनी मिट्टी को।
है ना। अच्छा पुंडी जी, ये बताइए कि कभी सोची थी कि मीडिया वाला भी ऐसे खेत में आके इंटरव्यू लेंगे?
नहीं, हम कभी नहीं सोचे थे।
नहीं, आइए चलते, बात करते चलते इनके घर चलते हैं। एक्चुअली ये खेत में गई हुई थी तो हम लोग खेत में ही जा रहे थे, लेकिन इनको पता चला, पता चला था क्या कि हम लोग आए हैं?
जी, हम दशरथ सर ने बताए थे हमको।
अच्छा, दशरथ सर बताए थे।
जी।
तो ये पुंडी जी बताइए कि ये सफ़र कैसे तय हुआ, कैसे आप ये सोची कि आप हॉकी खेलेंगी?
हम कभी नहीं सोचे थे कि हॉकी खेल पाएँगे, क्यों हम फुटबॉल खेलते थे पहले, तो हमको लगा हॉकी में थोड़ा बेहतर अच्छा होगा, तो दीदी बोली हमको तुम हॉकी खेल सकती हो, तो हम हॉकी खेले तो हमको बहुत अच्छा लगा हमको हॉकी खेलने।
जी। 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 अच्छा। अच्छा, कितना साल मतलब लगातार हॉकी खेली फिर आपको जाने का मौका मिला अमेरिका?
हम लोग लगातार खेल रहे थे दो तीन साल से पहले, उसके बाद हम लोग का अमेरिका जाने के लिए ट्रेनिंग हुआ था रांची में।
अच्छा अच्छा, तो रांची में ट्रेनिंग हुआ, तो कैसे आपका सिलेक्शन हुआ कि मतलब आपको अमेरिका जाने के?
हम लोग कैथरीन दीदी ने हम लोग को बुलाए थे हटिया में, हम लोग को वहाँ ट्रेनिंग हुआ था एक सप्ताह का, वहाँ एक सप्ताह जितना भी ट्रेनिंग हुआ हम लोग ट्रेनिंग किए।
जी। हाँ। जी।
फिर वहाँ से एक लास्ट का दिन में हम लोग का नाम लिया गया था कि अमेरिका जाने के लिए पांच लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है।
जी। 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 अच्छा, पांच लड़कियों का सिलेक्शन हुआ। तो जब पता चला कि अमेरिका जाना है हॉकी खेलने के लिए तो कैसा फील हुआ था?
हाँ। हमको बहुत खुशी लगा क्योंकि हम गरीब घर के हैं, तो हम जाने के लिए मिला यहाँ इंडिया में नहीं है अमेरिका, इंडिया से बाहर है, तो हमको बहुत खुशी लगा अमेरिका जाने के लिए।
जी। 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 जी, आप गरीब घर की नहीं है, आप गरीब घर, घर आपका गरीब हो सकता है, आप गरीब हो सकती है, लेकिन आपका दिल और आपका जो जज्बा है ना वो कई अमीरों से बहुत बड़ा है, समझी बहन?
जी जी जी।
ये बताइए पुंडी जी कि अमेरिका गई, फ्लाइट तो पहली बार बैठी होंगी?
हाँ, फ्लाइट पर हम पहली बार बैठे थे, कभी नहीं देखे थे सामने से, पर उस उस रांची से हम लोग दिल्ली गए थे तो पहली बार बैठे थे, तो हम लोग पूरा अच्छा से लगा, मतलब बैठे हैं, खुशी लग रहा था, हम फ्लाइट पर बैठे हैं।
जी। अच्छा, तो पुंडी जी ये बताइए कि आपके साथ जो और चार लड़कियां थी उनके साथ आपको वहीं रांची में मुलाकात हुई या पहले से उनको जानती थी आप?
हम लोग को रांची में मुलाकात हुआ था, पहले से हम नहीं जानते थे वो लोग को।
जी जी। अच्छा, जब फिर मान के चले यहाँ से गई आप, रांची से दिल्ली फ्लाइट हुआ, फिर दिल्ली से अमेरिका के लिए हुआ, तो कितना समय लगा था आपको जाने में अमेरिका?
जी। हम लोग के यहाँ का चौबीस घंटा लगा था हम लोग को जाने में।
अमेरिका जाने में? आ, मतलब अजब, मतलब पूरा दुनिया लग रहा होगा कि बदल गया मेरा ना।
हाँ। हाँ, मतलब हम लोग को पता भी नहीं चल रहा था कि हम लोग एरोप्लेन में बैठे हैं, ऐसा लग रहा था बस में बैठे हो, ऐसा लग रहा था।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा, अरे वाह वाह वाह, और क्या है, मतलब यही होता है। देखिए सरकार ने मतलब आप लोग को भेजा, सरकार का फैसिलिटी था, है ना?
हाँ।
जी। अच्छा ये बताइए, तो फिर अमेरिका गई तो वहाँ पर रहने वहने का कैसे, मतलब वहाँ पर पिकअप के लिए कोई आया था आप लोग को लेने के लिए?
हाँ, हम लोग को वहाँ लेने के लिए आए थे दीदी लोग, कैथरीन दीदी और रेचल, वो लोग आए थे हम लोग को लेने के लिए।
जी। जी।
वहाँ पर हम लोग गले मिले, लग रहा था कि पिछले कितने साल से हम लोग मतलब परिवार छूटा हुआ, वो परिवार से हम लोग मिल रहे थे, हम लोग को बहुत खुशी लगा।
हाँ। अच्छा, वहाँ पे जो पिकअप करने लेने आए थे वो सब jharkhand के ही थे?
नहीं, मतलब विदेश के थे हम लोग को लेने के लिए।
अच्छा, विदेश के थे, तो वो लोग तो इंग्लिश बोलते होंगे और आप हिंदी बोलती होंगी और संथाली बोलती होंगी, है ना?
हाँ। हाँ, इंग्लिश में बोलते हैं। जी।
तो फिर कैसे मैनेज होता था, बातचीत कैसे होती थी?
हाँ, मतलब समझ जाते थे हम लोग, अगर नहीं समझते हैं तो वो लोग मतलब इशारा से बताते थे, तो हम लोग अच्छे समझ जाते थे।
हाँ। अच्छा, मतलब वो लोग इशारा से बताते थे, फिर आप लोग समझ जाती थी, है ना?
हाँ जी हाँ।
देखिए जब दिल मिलता है ना तो भाषा कोई मायने नहीं रखता है, इंग्लिश हो चाहे संथाली हो चाहे नागपुरी हो चाहे कोई भी लैंग्वेज हो दुनिया का, है ना बहन?
जी हाँ।
अच्छा पुंडी जी ये बताइए कि अभी आ, आ, तो वहाँ गई तो आपका एक ना गाना बड़ा वायरल हो गया था, आप लोग डांस कर रही थी, वो कौन सा गाना था वो?
हाँ रे हमर सोना jharkhand.
अच्छा, झारखंडी गाना था, हाय रे हमर सोना। तो वो गाना पर जो आप गोरी मैम को नचा रही थी, हैं, तो वो लोग कौन थे?
हाँ। वो लोग गोरी गोरी मैम लोग थे, वो लोग को भी अच्छा लगता है कि jharkhand का गाना में डांस करते हैं।
अच्छा। हाँ। अच्छा अच्छा, वो लोग jharkhand का गाना पर डांस करते हैं, है ना।
जी।
अच्छा, वहाँ पर खान, जैसे यहाँ पर आपका एक नॉर्मल जिंदगी में खाना पीना जो होता होगा, आप माड़ भात भी खाती होंगी यहाँ पर, है ना?
जी, हम लोग माड़ भात खाते हैं।
हाँ, ऐसा मतलब हम मड़ुआ की रोटी खाती होंगी, लेकिन वहाँ तो एकदम अलग चाइनीज डिश, अलग अलग तरह का खाना मिलता होगा, है?
हाँ हाँ, अलग अलग खाना मिलता है वहाँ। जैसे कि उधर का खाना खाते हैं ना वो लोग, उस तरह का खाना मिलता है, और इधर का इधर का खाना मिलता है।
जी। जी। जी।
पर उधर का खाना हम लोग बहुत ट्राई किया और अच्छा भी लगता है उधर का खाना।
अच्छा, उधर का अच्छा लगता था। तो ऐसा नहीं है ना कि अमेरिका से तीन सप्ताह बाद आई हैं तो यहाँ वाला मड़ुआ भात ही सब भूल जाएंगी?
नहीं, कभी नहीं भूलेंगे यहाँ का मड़ुआ भात।
अच्छा, कभी नहीं भूलिएगा।
नहीं।
आने के बाद खाई है कि नहीं?
हम खाए हैं।
अच्छा अच्छा, ये, ये एक बार हम देखें क्या कितना भारी है उठा के दिखाइए तो।
ज़्यादा भारी नहीं।
हाँ, ये देख लीजिए, ज़्यादा भारी नहीं है एक्चुअली। ये एक्चुअली उठाने का मकसद ये है ना, क्योंकि मैं देखना चाह रहा था कि ये जो मेरी प्यारी बहन है पुंडी, पुंडी सारू जी, ये अभी अमेरिका से खेल कर आई हैं हॉकी तीन सप्ताह। आप समझ सकते हैं कि ऐसे गांव में ये रहती हैं, नक्सल प्रभावित एरिया है, और ऐसे गांव से अमेरिका में जाकर हॉकी खेल कर आना, नाम रोशन करना, इतनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी बात है कि जिसका अंदाज़ा और शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है। तो मैं बहन को सबसे पहले सैल्यूट करना चाहूँगा कि बहन के, अ, जज्बे को सलाम करना चाहूँगा कि बहन में इतनी काबिलियत है, इतनी ताकत है कि मतलब कोई सोच ही नहीं सकता था। तो अब घर आपका आ गया, हम ये पहुँचा देते हैं आपके, पहले घर आ जाइए। तो इनके घर चलते हैं। अच्छा ये बताइए, तो अमेरिका जब आप गई वहाँ पर, ठीक है ना, तो वहाँ पर रोज़ खेलती थी क्या?
हाँ, हम लोग रोज़ पूरा मतलब तीन सप्ताह थे, तीन सप्ताह पूरा खेलते थे हम लोग।
अच्छा, तो वहाँ पर आप लोग jharkhand के पांच लोग थे?
कुछ ना कुछ करते, कुछ ना कुछ करते ही थे हम लोग।
पांच, हाँ, jharkhand की पांच लड़की थी आप लोग, लेकिन और सब बाहर के लोग खेलते होंगे ना साथ में?
हाँ, jharkhand के पास। हाँ, खेलते थे हम लोग, जब हॉकी खेलते थे तो सब कोई करते थे वहाँ पर।
अच्छा।
और सारा चीज़ अगर क-, करवाते थे तो हम लोग पांच लड़कियाँ बस करते थे।
अच्छा, आप लोग पांच लड़कियां करती थी। तो अच्छा, इंग्लिश भी पढ़ाई की?
इंग्लिश पढ़ाई सब होता था ना। हाँ, इंग्लिश पढ़ाई होता था, सेल्फ डिफेंस बहुत चीज़ होता था वहाँ पर।
जी।
वो हम लोग पांच लड़कियों को सिखाया जाता था, वो सीख के आए हैं हम लोग वहाँ से।
जी। अच्छा, इंग्लिश भी पढ़ाया जाता था।
हाँ।
थोड़ा सा इंग्लिश में कुछ कहिए ना बहन, <laughs> थोड़ा सा कुछ भी ऐसे ही, हेलो हाय, इंट्रोडक्शन।
हाय मैं, हाय मैम, मेरा नाम है Pundi Saru. I am Pundi, my name is Pundi Saru, my father's name is Jetwa Saru, my mother's name is Chandu Saru, my district name is Khunti, I am from jharkhand India.
जी। ji. जी। जी। जी हाँ, तो देखिए बहुत अच्छा, ब-, काबिले तारीफ है। ये देखिए घर है इनका, और ये घर में देख लीजिए ये झाले वाला वो लगा हुआ है, लग, ये जो हरेठा जिसको बोलते हैं ना बहन, हरेठा वाला ये ल-, गेट है। और देख लीजिए कैसा इनका घर है ज़रा। इसी घर से ये हॉकी खेल के jharkhand का नाम रोशन की और अपने देश का नाम रोशन की। आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है। तो इसको हम रख देते हैं, इनका घर आ गया है, ये नीचे रख देते हैं यहाँ पर हम लोग, क्योंकि इसमें खाद था। इधर आ जाइए।